प्रीवियसली लेक्चर में हमने पेन टूल पढ़ा था, आज हम पढ़ेंगे pencil tool. अब हमारा नेक्स्ट टूल है pencil tool. पेंसिल यानी हमारी जो नॉर्मल पेंसिल्स होती है वही, जिससे आप ड्राइंग बनाते हो, रूटीन में लिखते हो। यस, वही सारी चीज आप यहाँ पे भी पेंसिल से कर सकते हो। देखते हैं सॉफ्टवेयर में यहाँ पे आपको pencil tool मिलेगी। ओके कीजिए, डबल क्लिक से यहाँ पे आपको उसकी एडिट एरिया मिलती है। ओके, अब अगर आपका हाथ बहुत अच्छा है विद द माउस तो आप पेंसिल से कोई भी आर्टिस्टिक एरिया बना सकते हैं, जैसे कि अभी आपकी स्क्रीन पे बन रहा है, है ना। आपकी पेंसिल जैसे ही इजी यूज करती है वैसे ही यहाँ पे ये डिजिटल पेंसिल आर्टिस्टिक लुक बनाने के लिए बहुत काम आती है। Use of pencil. Pencil tool से आप कोई लाइन आर्ट बना सकते हो, जैसे आपकी लाइव पेंसिल यानी कि आपके हाथ वाली पेंसिल जो यूज की जाती है वैसे ही ये डिजिटल पेंसिल है, है ना। एकदम easy, very good. Pencil tool के अंदर कुछ अदर टूल भी अवेलेबल है, जैसे कि पहले टूल का नाम है स्मूथ टूल। देखिए, हम pencil tool का यूज नॉर्मली शेपिंग के लिए करते हैं, पर जब हम कोई भी शेप बनाते हैं तब थोड़ा सा शार्प बनता है। अगर मैं बात करूं पेन टूल से हम कोई शेप बनाए या pencil tool से हम कोई शेप बनाए, हमारा माउस थोड़ा सा शार्पन घूमता है। जिस जगह को हमें स्मूथ करना है वो स्मूथ नहीं रहता, जैसे कि आपका नोज, उसको हमें कंपल्सरी स्मूथ करना पड़ेगा क्योंकि हमारा नोज ऊपर से स्मूथ होता है, इसीलिए हम स्मूथ टूल का यूज करते हैं। स्मूथ टूल सिलेक्ट करके अगर आप उसके ऊपर घुमाएंगे तो वो पाथ स्मूथ हो जाएगा। ये बहुत काम का टूल है, समझे? ओके, जैसे कि आपकी स्क्रीन के ऊपर एक इमेज है जिसमें पहले पाथ बनाया गया है और फिर उसको स्मूथ किया गया है। एकदम इजी है, वेरी गुड। दूसरे टूल का नाम है पाथ इरेजर टूल। देखिए यहाँ पे पाथ इरेजर टूल अवेलेबल है जिससे सिलेक्टेड पाथ को आप इरेज कर सकते हो। दिख रहा है? Very good. अच्छा, इसका यूसेज कुछ यूं भी कर सकते हैं। मैंने एक सर्कल बनाया है और सर्कल को मुझे कुछ हिस्सों में इरेज कर देना है। है बड़ा सिंपल। एंड लास्ट वाला जो टूल है वो अपग्रेडेड टूल है जिसको हम बोलते हैं ज्वाइन टूल। ज्वाइन टूल किसी भी ओपन पाथ, यानी ये जो हमने इरेज किया है अब वो ओपन बन चुका है, उसको सिलेक्ट करके आप ज्वाइंट कर सकते हो, यानी कि क्लोज पाथ।
देखिए कितने इजी डिजाइनिंग टूल्स है जिससे आप मनचाहा डिजाइन रेडी कर सकते हैं, जैसे कि लोगो, कैरेक्टर, बैकग्राउंड, राइट। आज हमने pencil tool सीखा, नेक्स्ट लेक्चर में डिजाइनिंग टूल सीखेंगे।